हे डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोगों का एग्जाम यानी 4 फरवरी से यानी हिस्ट्री का एग्जाम होने जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि आपके ऊपर यानी एग्जाम का प्रेशर जो है बहुत ही ज्यादा होगा। तो आप यानी इस टाइम में सोचते हैं कि हमें किन प्रश्नों का यानी अध्ययन करना चाहिए, क्या आएगा क्या नहीं आएगा। अब जाहिर सी बात है कि आपके ऊपर ये प्रेशर तो होना ही है, क्योंकि देखिए अभी जो आपको यानी उन प्रश्नों का अध्ययन करना चाहिए जो आपके लिए यानी इंपॉर्टेंट है। तो डियर स्टूडेंट, आज के क्लास में आपको हंड्रेड ऐसे क्वेश्चन को आज अभी कवर करने जा रहे हैं जिसमें से आपको डेफिनेटली तीस से चालीस क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम में आपको यहाँ से देखने को मिलेगा एक ही वीडियो में। अगर आपका तैयारी बिल्कुल नहीं है, आप इन हंड्रेड क्वेश्चन को अच्छे से यानी सॉल्व कर लीजिए, अच्छे से आप लोग यानी रट लीजिए, आपको यहाँ से तीस से चालीस क्वेश्चन जो आपका डेफिनेटली यानी आपका यानी सॉल्व हो जाएगा। तो चलेगा सो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में अपने दोस्तों को एक बार जम करके शेयर कर देंगे। तो चलेगा सो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहलाता है कि अशोक के अभिलेख में कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया है, यानी अशोक के लिपि में कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया है आपको ये बताना है। खरोष्ठी लिपि का किया गया, बराही या आपका अरमाइक या आपका तीनों का। तो जैसे कि आपको पता होगा इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी तीनों का किया गया, यानी खरोष्ठी लिपि का ही, बराही लिपि है आपका, अरमाइक का भी किया गया, यानी ऑप्शन आपका इनमें से यानी डी राइट आंसर हो जाएगा, यानी यानी तीनों का option D will be the right answer हो जाएंगे। चलिए वही बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो आपके स्क्रीन पे, यानी जीवक कहाँ का, यानी जीवक कहाँ का रहने वाला था, तक्षशिला का था, बनारस का या पाटलिपुत्र आपका राजगृह है। तो जैसे कि आपको पता होगा जीवक आपका यानी कहाँ के रहने वाले थे, राजगृह के रहने वाले थे, यानी ऑप्शन आपका D so will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आपका तीसरा ऑप्शन आपके स्क्रीन पे, जीवक के खयाती के किस रूप में थी, तो बताइएगा। तीन नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, इसका आंसर क्या होगा, यानी जीवक जीवक की खयाती किस यानी किस रूप में थी। तो पहला आपका व्यापारी के रूप में, आपका वेद या आपका अधिकारी, आपका शाक के रूप में थे। तो चलिए बताइएगा इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल आपका आंसर यानी करेक्ट होगा, यानी वेद के रूप में थे, यानी ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ चार आपके स्क्रीन पर, इनमें से यानी कौन सी यानी साम्राज्यवादी इतिहासकार जो है बताइएगा, इनमें से जो है कौन सी यानी साम्राज्यवादी यानी इतिहासकार था। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे, यानी मोरलैंड, ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पे, किसके काल में यानी स्थापत्य कला का यानी स्वर्ण युग था, यानी किसके काल में जो है स्थापत्य कला का जो है स्वर्ण युग यानी कहा जाता था, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यानी किसके काल में जो है स्थापत्य कला का यानी स्वर्ण युग था, तो बिल्कुल आपका आंसर करेक्ट होगा, यानी शाहजहां के काल में जो है स्थापत्य कला का यानी स्वर्ण युग था। आपको चरमस्कार पर जो पहुंचा था यानी जहांगीर के काल में पहुंचा था, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, ढाई दिन का झोपड़ा क्या था, घर था, मंदिर था, मस्जिद या आपका मकबरा। तो बताइएगा ढाई दिन का झोपड़ा जो था यानी कहाँ पे, यानी अजमेर में है। ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ पे है, यानी अजमेर में है, और ये मस्जिद था, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ पे, यानी अजमेर में है, और ये मस्जिद है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सात, जजिया कर यानी किससे लिया जाता था? तो देखिए जजिया कर के बारे में आप लोगों को बहुत सारे क्लास में हम बताए हैं। ये जजिया कर जो लिया जाता था यानी जिम्मियों से लिया जाता था, यानी ऑप्शन आपका D so will be the right answer हो जाएंगे। कौन सा मुगल शासक एक कवि भी था? तो बताइएगा कौन सा मुगल शासक जो है एक कवि भी था? तो आप लोगों को सो एब्सोल्युटली पता होना चाहिए कि बाबर जी भी जो थे एक कवि थे, यानी क्या थे, एक कवि थे, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। ये खुद एक राइटर भी थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, यानी बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? यानी बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो जैसे कि आपको पता होगा बीरबल का वास्तविक जो नाम था यानी महेश दास था, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर दस जैसे देख पा रहे हैं आप लोग, क्या होगा पानीपत का प्रथम लड़ाई जो हुआ था यानी कब हुआ था? तो आपको पता होगा पानीपत का प्रथम लड़ाई 1526 में हुआ था, जिसमें बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। और इसमें बाबर ने जो है यानी किसका मुगल वंश का नींव रखा था 1526 में, इब्राहिम लोदी को हराकर बाबर, बाबर ने मुगल वंश का नींव रखा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे ग्यारह नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर, किस मुगल बादशाह को यानी आलमगीर कहा जाता था? तो देखिए किस मुगल बादशाह को हम लोग आलमगीर कहते थे, तो आपको पता होगा यानी औरंगजेब को जो है आलमगीर के नाम से उसे जाना जाता था, ठीक है। ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बारह है, मुसलमानों से यानी वसूला जाने वाला कर कौन सा था? जजिया था, जकात था, खास था, आपका तीर्थ कर था। तो बताइएगा मुसलमानों से यानी जो वसूला जाने वाला कर जो था यानी कौन सा कर था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी जकात था, यानी ऑप्शन आपका B will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टीन आपके स्क्रीन पे, तुझके बाबड़ी किसने लिखी? यानी तुझके बाबड़ी जो है ये किसने लिखी है, ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आपको बताना है तुझके बाबड़ी जो है यानी किसके द्वारा लिखा गया है, बिल्कुल आपको पता होगा यानी बाबर के द्वारा लिखा गया है, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, सुलह ए कुल का शाब्दिक मतलब क्या होता है? यानी सुलह कुल का शाब्दिक मतलब आपको बताना है, तो इसका मतलब होता है यानी सार्वभौमिक शांति, यानी ऑप्शन आपका C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके स्क्रीन पर, विजयनगर के शासक को अपने आप को क्या कहते थे? यानी विजयनगर के शासक अपने आप को जो कहते थे यानी राय कहते थे, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह आपके स्क्रीन पे, मीराबाई किस वंश की रानी थी? यानी मीराबाई जो है ये किस वंश की रानी थी? सोलह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। तो आपको पता होगा यानी जो है ये कछुआ युग के थे, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके स्क्रीन पे, ठीक है। पाहन पूजे हड़े मिले, यानी पाहन पूजे हड़े मिले आपको बताना है। ये क्वेश्चन फिर से एक बार देख लीजिएगा, सॉरी। मीराबाई किस वंश की रानी थी? तो बताइएगा सोलह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, यानी मीराबाई जो है किस वंश की रानी थी, इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी चौहान वंश का था, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। थोड़ा सा यहाँ गलत हो गया, ये नहीं होगा, ये कछुआ मतलब चौहान वंश का हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके स्क्रीन पे, यानी पाहन पूजे हड़े मिले डेस किसकी काव्य पंक्ति है? तो बताइए सत्रह नंबर सवाल का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल इसका आंसर आपका होगा यानी कबीर का जो है ये है, यानी पाहन पूजे हड़े मिले किसका कवि यानी कबीर का, यानी ऑप्शन आपका भी राइट आंसर हो जाएंगे। भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ यानी किसने किया था? तो देखिए भक्ति आंदोलन का जो आरंभ जो है उत्तर भारत में जो किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था? ये रामानंद के द्वारा किया गया था, नहीं ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, संत यानी कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? कबीर का जो जन्म हुआ था यानी कहाँ पे हुआ था? संत कबीर का जन्म 1425 में हुआ था। कब हुआ था? यानी 1425 में हुआ था, आपको बताना है। ठीक है, चलिए इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी वाराणसी में इसका आंसर यानी Varanasi will be the right answer हो जाएंगे। 1425 में वाराणसी में हुआ था, आप लोगों को पता होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, यानी सल्तनत कालीन प्रथम मस्जिद कौन सी है? तो सल्तनत कालीन प्रथम मस्जिद जो आपका यानी कौन सा होगा? 20 नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? सो एब्सोल्युटली आपका यानी करेक्ट होना चाहिए, यानी ठीक है, जल्दी बताएंगे सल्तनत कालीन प्रथम मस्जिद आपका यानी कौन सा होगा? वेरी गुड, यानी इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी कुव्वत उल इस्लाम, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से है था? यानी औरंगजेब का संबंध जो है किस सूफी सिलसिले से था? तो आपको पता होगा इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी नक्शबंदी से, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस आपके स्क्रीन पे। 1916 में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता यानी किसने की थी? रास बिहारी बोस या आपका अंबिका चरण मजूमदार या भूपेंद्र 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 नाथ बोस या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? 1916 में जो हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में जो अध्यक्षता किया था यानी किसने किया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी अंबिका चरण माजुमदार ने किया था, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस आपके स्क्रीन पर, मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? ठीक है, मुद्रा राक्षस जो है ये किनकी रचना है ये बताना आप लोगों को। ठीक है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा यानी विशाखा दत्त हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए वही बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आपके स्क्रीन पे, यानी अमुक्त मल्यादा यानी किसने लिखा था? तो देखिए अमुक्त मल्यादा जो है ये कृष्णदेव राय के द्वारा लिखा गया, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपके स्क्रीन पे, बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो बताइएगा बीजक में जो है किसका उपदेश संग्रहित है, आपको ये बताना है। ठीक है, चलिए तो बात करते हैं हम बीजक के बारे में। तो बीजक में जो है किसका उपदेश संग्रहित है ये चीज़ आपको बताना है। फोर्टी नाइन का आंसर आपका हो जाएगा यानी कबीर का, यानी ऑप्शन आपका ए और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए वही बात करते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे, यानी वेदों की कुल संख्या जो है कितना है? तो देखिए वेदों की जो आप कुल संख्या आपको पता होगा यानी चार है। वेदों की कुल संख्या कितना है? यानी चार है। तो इसका आंसर आपका ए और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए वही बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस आपके स्क्रीन पे, ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल, रामानुज ने किस दार्शनिक मत का प्रतिपादन किया था? रामानुज, तो आपको रामानुज के बारे में आपको पता होगा, ठीक है, मैथमेटिशियन आप लोग जानते हैं रामानुज को। ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी विशिष्ट यानी द्वितीयवाद, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। आप लोग रामानुज नाम से एक मूवी भी है, आप लोग देख लीजिएगा, बहुत अच्छा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 28 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पे, कौन विदेशी यात्री पेशे से चिकित्सक था? टेवर्नियर था, वर्नियर था, मार्को पोलो था, आपका अल्बेरूनी था। तो बताइएगा 28 नंबर कौन विदेशी यात्री जो है चिकित्सक था, इनमें से बताना आपको पेशे से, ठीक है। हाँ चलिए, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपका बर्नियर, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए वहीं बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 आपके स्क्रीन पे, यानी अल्बेरूनी किसके साथ भारत आया था, यानी अल्बेरूनी जो आए थे यानी किसके साथ भारत आए थे, 29 नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो ये आए थे यानी मोहम्मद गजनी के साथ आए थे, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके स्क्रीन पे, मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किसे कहा जाता है, यानी मध्ययुगीन यात्रियों का जो सरताज जो है किसे कहा जाता है, ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी मार्क पोलो को जो है मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज कहा जाता है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस आपके स्क्रीन में, निम्न में से कौन सा आंदोलन डांडी मार्च से शुरू हुआ था? तो आपको पता होगा सविनय आगा आंदोलन जो है ये डांडी से शुरू हुआ था, जो 1930 में ये आरंभ हुआ था, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन 1923 में हुआ था, उसके बाद असहयोग आंदोलन तो आपको पता होगा उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बीस में आरंभ हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन आपका उन्नीस सौ बयालीस में आरंभ हुआ था, ठीक है। इसका तो आप लोगों को पता ही होगा यानी कौन सा दांडी मार्च से शुरू हुआ था, यानी आपका सविनय आगा आंदोलन, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आपके स्क्रीन पे, गांधी जी की हत्या कब हुई थी? तो देखिए गांधी जी की हत्या आपको पता होगा कि गांधी जी की हत्या यानी तीस जनवरी, यानी तीस जनवरी, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को जो है महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। आपको पता होगा नाथूराम गॉडसे यानी प्रथम जो है वो आतंकवादी था जो 30 जनवरी 1948 को जो है किसको यानी महात्मा गांधी का हत्या कर दिया था, ठीक है। 30 जनवरी को शहीद दिवस के हम लोग रूप में मनाते हैं, शहीद दिवस के रूप में, ठीक है। आप लोगों को ये चीज़ पता होगा। चलिए तो गांधी जी की हत्या कब हुआ था यानी 30 जनवरी 1948 को, बट यहाँ ऑप्शन में आपका 13 जनवरी ये सब दिया जितना है ये गलत है, ठीक है। चलिए देखेंगे आगे आपके स्क्रीन पर 33 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर, बाल दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, 26 जनवरी को, 2 अक्टूबर को या 14 नवंबर को या 30 नवंबर को। तो बताओ होगा बाल दिवस जो है आपका यानी 14 नवंबर को मना जाता है, यानी ऑप्शन आपका सी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 34 आपके स्क्रीन पे, अल्बेरूनी किसके साथ भारत आया था? तो देखिए अल्बेरूनी जो आए थे यानी भारत यानी मोहम्मद गजनी के साथ आए थे, ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 आपके स्क्रीन पे, यानी मुंडा विद्रोह का नेता जो था यानी कौन था? सिद्धू एंड कन्हू था, बिरसा मुंडा था, चीतर सिंह था, आपका इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा मुंडा विद्रोह का नेता जो था यानी कौन था, आपको ये बताना है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, क्या बात है, हाँ बस जल्दी बताएंगे मुंडा विद्रोह का नेता यानी कौन है। वेरी गुड, हाँ मुंडा विद्रोह का नेता आपको बताना है।
चलिए तो बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट होगा, यानी बिरसा मुंडा ही होगा, ऑप्शन आपका भी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आपके स्क्रीन पे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद यानी अंतिम मुगल बादशाह को बंदी बनाकर कहाँ भेजा गया था? अंडमान भेजा गया था, रंगून या आपका सिंगापुर या आपका ढाका। तो आपको पता होगा यानी उसे रंगून भेज दिया गया था, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट आपके स्क्रीन पे। The India the Indian war of independence यानी अठारह सौ सत्तावन नामक पुस्तक जो है किसने लिखा था? तो जल्दी बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। So will be the right answer हो जाएंगे, ठीक है। इसका आंसर आपका हो जाएगा बी डी सावरकर, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। उलगुलान विद्रोह का नेता कौन था आप बताइएगा, ठीक है। उलगुलान विद्रोह का विद्रोह का जो नेता था यानी ये बिरसा मुंडा था, यानी ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपके स्क्रीन पर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान यानी अंग्रेजों से बचने के लिए नेपाल में यानी शरण जो है किसने लिया था? चालीस नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो देखिए ये नाना साहेब लिया था या बेगम हजरत महल या दोनों, तो आपको पता होगा नाना साहेब भी बेगम हजरत महल भी, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, यानी मीन्स है दोनों, ठीक है। भारत का पहला व्यवसाय जो है किसे बनाया गया था? ठीक है, भारत का पहला व्यवसाय जो है किसे बनाया गया था? तो आपको बताना है। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू आपके स्क्रीन पे। महारानी विक्टोरिया ने अपना घोषणा पत्र जो है कब जारी किया था? फोर्टी टू नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। महारानी विक्टोरिया जो है यानी अपना घोषणा पत्र यानी कब जारी किया गया था, ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। इसका आंसर आपका हो जाएगा राइट आंसर की अगर बात करें तो इसका आंसर आपका हो जाएगा अठारह सौ अट्ठावन में, यानी ऑप्शन आपका भी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री आपके स्क्रीन पर। बहादुर शाह के पुत्रों की हत्या किसने करवाई थी? तो बताइए बहादुर शाह की जो है पुत्रों की जो हत्या जो है ये किसने करवाया था, ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यानी हडसन ने किया था, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चोल इमारतें किस नगर की प्रमुख विशेषता है? तो देखिए चोल इमारतें जो है ये मुंबई की यानी जो है प्रमुख विशेषता है, यानी ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव आपके स्क्रीन पे। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार जो है कब किया था? तो आपको पता होगा पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार जो है पंद्रह सौ दस में किया गया था, यानी ऑप्शन आपका बी एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। भारत में पहली जनगणना कब हुई थी? तो देखिए भारत में आपको बताए थे पहली जनगणना ये जो हुआ था यानी अठारह सौ बहत्तर को हुआ था, यानी कब हुआ था? अठारह सौ बहत्तर को हुआ था, और पूर्ण रूप से जो जनगणना हुआ था वो अठारह सौ इक्यासी में हो जाता है, जिसमें दस वर्षीय जनगणना रखा है, ठीक है। चलिए बरहा समाज के संस्थापक जो है यानी कौन है, तो आपको बताना बरहा समाज के बारे में, ठीक है। चलिए तो बरहा समाज के जो संस्थापक थे आपका यानी कौन सा होगा राइट आंसर आपका राम मोहन राय, यानी बरहा समाज का संस्थापक है, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। आर्य समाज की स्थापना यानी किसने किया है? तो आर्य समाज के बारे में आपको पता होगा यानी दयानंद सरस्वती यानी आर्य समाज का स्थापना किया है, यानी ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक जो है कौन है? तो रामकृष्ण मिशन के आपको संस्थापक बताना है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए सेवेंटी टू नंबर सवाल का आपका आंसर क्या होगा?
राइट आंसर आपका हो जाएगा यानी विवेकानंद, यानी रामकृष्ण मिशन के संस्थापक यानी विवेकानंद, यानी ऑप्शन आपका बी एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी आपके स्क्रीन पे, यानी वेदों की ओर चले किसका नारा था? ठीक है, विवेकानंद का था या राम मनोहर लोहिया आपका, तुलसीदास या आपका कबीर का? तो बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, फटाफट बताएंगे। वेदों की ओर चलो का नारा यानी किसका था? यानी राम मनोहर लोहिया का होगा, यानी सेवेंटी थ्री का आपको आंसर बताना है। नहीं, विवेकानंद होगा, यानी वेदों की ओर चलो का नारा किसना है? विवेकानंद का, यानी ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन आपके स्क्रीन पे, थियोसोफिकल सोसाइटी का भारत में कहाँ मुख्यालय था? तो बताइएगा, मतलब थियोसोफिकल सोसाइटी जो का, का भारत में जो है मुख्यालय जो है आपका यानी कहाँ पे था, ये चीज़ आपको बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर आपका अडियार में है, यानी ऑप्शन आपका D will be the right answer हो जाएंगे। किस कमीशन को भारत में शिक्षा का यानी मेगानकर्ता कहा जाता है? यानी हंटर कमीशन को, वुड डिस्पैच को, आपका रेली कमीशन को, आपका सेडलर कमीशन को। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, फिफ्टी टू नंबर सवाल का आपको आंसर बताना है। ठीक है, तो बिल्कुल इसका आंसर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन आपका क्या होगा जल्दी बताएंगे। बहुत बढ़िया, क्या बात है, सही आंसर आप लोगों का आ रहा है, यानी इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, जल्दी बताएंगे। हाँ, वुड डिस्पैच, यानी ऑप्शन आपका बी और राइट आंसर हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट, I hope, उम्मीद करता हूं कि आज का क्लास आपको पसंद आया है। पसंद आए तो लाइक करके जम करके अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे, क्योंकि आज के क्लास हम लोग यहीं तक कवर करेंगे। चलेगा यहीं तक आज के क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।